आज मैं आपके लिए एक नई इनोवेटिव रेसिपी लेके आई हूँ जो बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगी दोस्तों। तो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ पालक की प्योरी की रेसिपी, तो बस उसी का यूज़ करके हम आज की इस रेसिपी को बनाने वाले हैं और ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हर्षिता और आप सभी का मेरे चैनल कुक विद हर्षिता पे स्वागत है। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। चलो तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में लगभग एक बड़े चम्मच के करीब जो तेल है उसको ऐड किया है। तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे राई। तो यहाँ पे मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ दोस्तों कि यहाँ की जो मेरी वीडियो है वो गलती से डिलीट हो गई है और ये वीडियो आ गई है। तो हमारी जैसे ही राई जो है वो क्रैकल हो गई थी तो मैंने इस जो पेस्ट है, जो टमाटर प्याज, यहाँ पे मैंने दो टमाटर, दो प्याज, तो तीन से चार लहसुन, एक चम्मच जीरा, इन सबको मैंने पीस कर इसमें ऐड किया है। तो ये गलती से डिलीट हो गया था। अब इसमें एक चम्मच के करीब हम धनिया जीरे का पाउडर, आधी चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर और एक चम्मच के करीब यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च हमने ऐड करी है। अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को इस ग्रेवी में अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो हमारा मसाला अच्छे से मिक्स हो गया। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ढक्कन लगा के लगभग दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं दोस्तों कि हमारी जो ग्रेवी है वो एकदम बनकर रेडी है। जो तेल है वो एकदम ऊपर आ गया है, यानी ग्रेवी एकदम रेडी है। तो अब इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, तो लगभग मैंने यहाँ पर एक बॉल जो मटर है उसको थोड़ा सा मैंने बॉईल करके रखा था, तो हम उसको यहाँ पर ऐड करेंगे और इसको भी इस ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे मटर को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो इसको भी हम लगभग दो से तीन मिनट के लिए ढककर रखेंगे। इसको ज़्यादा देर हमें ढक के नहीं रखना क्योंकि ऑलरेडी जो हमारे मटर हैं वो पके हुए हैं। सिर्फ दो से तीन मिनट हम इसे रखेंगे और फिर हम इसे चेक करेंगे। तीन मिनट हो चुके हैं दोस्तों, हम चेक कर लेते हैं हमारे मटर को। तो ये देखिए जो मटर हैं वो भी अच्छे से कुक हो चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, आज हम पालक की जो सब्ज़ी बनाने वाले हैं, मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ कि पालक की प्योरी किस तरह से बनाते हैं। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आई बटन पे दे दूँगी। तो आप इस प्योरी को इसमें ऐड करें। तो लगभग यहाँ पे मैंने एक कप पालक की प्योरी ली है। तो इसे हम मिक्स कर लेंगे और ये ऑलरेडी कुक है, इसे इसीलिए हमें इसे ज़्यादा कुक बिल्कुल भी नहीं करना। आप सभी जानते हैं कि पालक में भी जो सॉल्ट होता है, तो यहाँ पे हम इस स्टेज पे ही सॉल्ट ऐड करेंगे सब्ज़ी देखकर कि सब्ज़ी में हमें कितना सॉल्ट चाहिए। तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप सॉल्ट डालें और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसे मिक्स करके लगभग वापस से हम इसे दो मिनट के लिए कुक करने छोड़ देंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं दोस्तों और हमारी जो सब्ज़ी है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो पालक है, मटर है, सब अच्छे से कुक हो चुका है। तो हम खोल के चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, अब फाइनली इसमें जो हमारा, अगर आप रेस्टोरेंट जाते हो, होटल जाते हो, तो जो होटल स्टाइल जो सब्ज़ी मिलती है उसमें इस मसाले का जो टेस्ट होता है, तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे गरम मसाला। तो यहाँ पे आधी चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है। इसकी भी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, तो इसकी भी लिंक मैं आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करूँगी, don't worry. और अब हम इसे ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वापस से लगभग एक दो सेकंड के लिए हम इसे ढक्कन लगा के रखेंगे, क्योंकि जो हमने गरम मसाला ऐड किया है तो इसका फ्लेवर प्लस जो उसकी जो अरोमा है वो काफ़ी अच्छे से इसमें एनहांस हो जाएगी जब हम इसे ढक के रखते हैं। तो एक दो सेकंड के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। दो सेकंड हो चुके हैं, हम इसे चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छी खुशबू आ रही है। और फाइनली हमारा जो इंग्रेडिएंट है जिससे इस सब्ज़ी में चार चाँद लग जाएँगे, तो यहाँ पे मैंने ली है घर की मलाई, जिसे हम जब हम दूध गर्म करते हैं और ऊपर जो मलाई होती है, बस वही मलाई मैंने यहाँ पर यूज़ करी है। तो वो भी हम इसमें एक दो चम्मच ऐड करके इसे ढक्कन लगा के वापस से दो या तीन सेकंड के लिए हम इसे कुक कर लेंगे। तो दो तीन सेकंड जो हैं हो चुके हैं और आप देख सकते हो हमारी जो मलाई है उसकी भी काफ़ी अच्छी खुशबू इस सब्ज़ी में आ रही है। तो बस इसे थोड़ा सा हम हल्का सा मिक्स करेंगे और हमारी जो सब्ज़ी है वो एकदम रेडी है। तो हम इसे सर्व कर लेते हैं एक बॉल में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने सब्ज़ी को सर्व किया है और ऊपर वापस से थोड़ी सी मलाई से इसे गार्निश किया है। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ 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 मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएँ कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी, आपके बच्चों को पसंद आई कि नहीं। प्लीज़ शेयर करें मेरे साथ अपने कमेंट्स। फिर मिलेंगे हम अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।